So hello people, this is your channel CA TV and इस वीडियो में हम जो है, जो हमने प्रीवियस जो भी टॉपिक्स पढ़े थे जिसका वीडियो अपलोड कर दिया था, वो टॉपिक्स पे अब हम क्वेश्चंस करेंगे, राइट। सो बस इसके पहले एक, एक ये पेज भी समझ लो, एक ये सेक्शन भी देख लो जो नहीं उस समय देखने में आया था, वो है रेसिडेंट director का। उसकी एप्लीकेबिलिटी की बात करें तो इंडियन रेसिडेंट director सारी कंपनीज पे लगता है। साथ ही साथ इनको डिसाइड करना पड़ता है इंडिया में for more than equal to 182 days in current financial year. तो करंट फाइनेंशियल ईयर में अगर ये मोर देन इक्वल टू या 182 डेज या उससे ज़्यादा इंडिया में रह रहे हैं तो वो इंडियन रेसिडेंट director है। अगर कंपनी फ़िलहाल हाल ही में इनकॉर्पोरेट हुई है, जैसे कंपनी को इनकॉर्पोरेट हुए 6 महीने हुए हैं, तो 182 डेज जो है वो इस सर प्रपोर्शन में हो जाएगा। साथ ही साथ जो अमेंडमेंट ये है कि फाइनेंशियल ईयर 1920 में ये जो मिनिमम रेसिडेंसी वाला कंसेप्ट है ये ज़रूरी नहीं है, तो ये सिर्फ ईयर वाइज है। 1920 में वैसे भी पेंडेमिक सिचुएशन थी, तो जो कंप्लायंस है ये कंप्लायंस को कुछ हद तक कम कर लिया गया है और रेसिडेंट director के लिए भी अब ये कंप्लायंस नहीं रहा है फाइनेंशियल ईयर 1920 के लिए, ठीक है। सो यही है, कुछ इतना खास नहीं है इसमें। और थोड़ा सा फीवर होने के कारण वॉइस मॉड्यूलेशन में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, बट I will try कि आपको जो भी डिलीवर हो वो क्लियरली ही डिलीवर हो। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं हम। पहला क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है कि as per article of association maximum number of director in each of the following company 9। Okay, maximum number 9 है। सी, अब मैक्सिमम नंबर को हमने पढ़ा था, अगर हम देखें 149 के 1 में, जहाँ पे लिखा हुआ है कि article can reduce maximum limit, वो अपनी मैक्सिमम लिमिट को रिड्यूस कर सकते हैं। तो इधर भी 9 करके रखा है, मैक्सिमम लिमिट को रिड्यूस करके रखा है, ठीक है। 3 कंपनी है, एक है पब्लिक, प्राइवेट और गवर्नमेंट कंपनी, ठीक है। अब the board of director of aforesaid company propose to increase the number of director to 15। अब 9 का अगर इनको 15 ले जाना है तो आप तो ये बोलोगे कि यार 9 का 15 ले जाना है, मैक्सिमम लिमिट के ऊपर तो जा नहीं रहा है, तो स्पेशल रिजोल्यूशन पास कराने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, पर आर्टिकल तो अमेंड करवाना पड़ेगा ना, तो स्पेशल रिजोल्यूशन आपको आर्टिकल अमेंड करने के लिए लगेगा। तो इधर भी स्पेशल रिजोल्यूशन लगेगा आर्टिकल को अमेंड करने के लिए, इधर भी स्पेशल रिजोल्यूशन लगेगा आर्टिकल को अमेंड करने के लिए, और फिर जो है आर्टिकल अमेंड करने के बाद आप जो है अपॉइंट करो डायरेक्टर्स। फिर जो है director वो जनरल मीटिंग के ओ आर में director अपॉइंट हो जाएंगे। गवर्नमेंट कंपनी में आपको ये स्पेशल लिखना पड़ेगा कि जो मैक्सिमम नंबर ऑफ director का जो कॉन्सेप्ट है कि 15 होने चाहिए, ये इस पर एप्लीकेबल नहीं होता है।
और इनकी इंक्रीज पे जो है स्पेशल रिजोल्यूशन लगता है, ये इस पर एप्लीकेबल नहीं होता है। बट फिर भी अगर नो director के पंद्रह director करने हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि स्पेशल रिजोल्यूशन तो लगेगा। चलो देख लेते हैं। वन फोर्टी नाइन वन की इन्होंने बात करी, जिसमें इन्होंने मिनिमम नंबर ऑफ director की बात करी, मैक्सिमम नंबर ऑफ director की इन्होंने बात करी। फिर बोला कि कंपनी मोर देन पंद्रह director अपॉइंट कर सकते हैं, स्पेशल रिजोल्यूशन लगेगा। लिमिट जो है मैक्सिमम नंबर ऑफ director का वो इंक्रीज़ कर सकते हैं, पर वो लिमिट ऑफ मैक्सिमम director और देयर इंक्रीज वो not applicable to government company और सेक्शन एट कंपनी, अगर वो अच्छी हो तो, अच्छी हो तो इन द सेंस डिफ़ॉल्ट नहीं करा हो वन थर्टी सेवन और नाइन्टी टू में। फिर कंक्लूजन की बात कर ली। अब कंक्लूजन में अपने पहले दो कंपनी का तो बात ही कर ही ली है कि स्पेशल रिजोल्यूशन लगेगा, ठीक है, और स्पेशल रिजोल्यूशन से आर्टिकल को अमेंड करो, फिर सिंपली जो है अपॉइंट करो additional six director in general meeting, ठीक है, क्योंकि लिखा हुआ है सिंपली अपॉइंट करो additional six director in general meeting, but before this maximum number of director को जो है फिफ्टीन की कैप तक पहुंचा दो। तो article of association to be altered as to provide maximum number of director to fifteen. Government company की बात आती है तो गवर्नमेंट कंपनी में बोला है कि लिमिट ऑफ जो मैक्सिमम director है और जो तेरा इंक्रीज है वो इस पर एप्लीकेबल नहीं होता है अगर गवर्नमेंट कंपनी जो है उसने डिफ़ॉल्ट नहीं करा हो in filing annual financial statement and annual return. अगला क्वेश्चन, चलो, in X Y Z limited an intermittent vacancy of the women director arises. पंद्रह जून को Women Director के इसमें वैकेंसी अराइज हुई। By what time vacancy so created should be filled. तो हमने पढ़ा था कि Women Director के रिस्पेक्ट में जो है वैकेंसी जो है वो फिल होती है तीन महीने में या इमीडिएटली नेक्स्ट बोर्ड मीटिंग में, थ्री मंथ या immediately next board meeting whichever is later. इसका तीन महीने कब खत्म हो रहे हैं? पंद्रह सितंबर। और इमीडिएटली नेक्स्ट बोर्ड मीटिंग कब हो रही है? चौदह अगस्त, विच एवर इज लेटर क्या है? पंद्रह सितंबर। तो पहले वाले केस में जो है पंद्रह सितंबर आएगी डेट, देख लेते हैं। ओके, चौदह सितंबर बोला है, ठीक है, लिख लेते हैं कि जब पंद्रह जून को वैकेंसी क्रिएट हो रही है तो तीन महीने एंड होंगे चौदह सितंबर में, ठीक है, ये भी सही है। फिर तो चौदह अक्टूबर हो रहा है तो इस जो लास्ट डेट है वो हमारी फोर्टीन अक्टूबर होगी। It shall be filled up by fourteen October. Drafting की बात करें तो वही बात है कि पहले ऊपर हेडिंग दे के रखी है, हेडिंग देने के बाद जो है उन्होंने पूरा प्रोविज़न बता के रखा है और जो है कंक्लूजन दे के रखा है। तो हेडिंग दे के रखी, नॉर्मल प्रोविज़न बता के रखा है, साथ ही साथ उन्होंने कंक्लूजन दे के रख दिया क्योंकि इन द गिवन केस ऐसा बताने का ज़रूरत नहीं पड़ रही थी। ओके, तो इसको लिख लेते हैं, जो भी अपना हमारे इसमें जो गड़बड़ हुई इसको हम इधर लिख लेते हैं। तो ये लिखा हुआ है कि अगर वैकेंसी जो है क्रिएट हुई है पंद्रह जून को तो तीन महीने जो हमारे एंड हो जाएंगे वो चौदह सितंबर को होंगे, और इस तरीके से हमने जो है ये पर्टिकुलर चीज़ को इनकॉर्पोरेट कर लिया। ओके, तीसरा क्वेश्चन करते हैं। देखो दोनों क्वेश्चन को पहले काट देते हैं क्योंकि इतना कुछ थे नहीं इस क्वेश्चन में।
ओके चलो। Royal Limited is a company listed at Madras Stock Exchange, incorporated on 1 January 2018. Board of director of the company decide to appoint women director और रेसिडेंट director. तो रेसिडेंट director तो हर कंपनी में एप्लीकेबल होता है और सिंस ये लिस्टेड कंपनी है तो Women Director भी लगेगा ही लगेगा, ठीक है, तो कोई दिक्कत ही नहीं है। Exam explain the provisions of Companies Act 2013, state whether it is mandatory for the company to appoint such directors in its board. तो रेसिडेंट director तो हर कंपनी के लिए होना, में होना चाहिए और साथ ही साथ जो Women Director है वो भी मैंडेटरी है। तो एक बार अपन प्रोविजन की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो 149(1 का जो सेकंड प्रोविजन है वो तो यही बोलता है कि फॉलोइंग क्लासेस ऑफ कंपनीज को जो है एटलीस्ट वन Women Director होनी चाहिए, ठीक है। तो लिस्टेड कंपनी और अदर पब्लिक कंपनी जिसका पेड अप शेयर कैपिटल 100 करोड़ या उससे ज़्यादा हो और टर्नओवर जो है वो 300 करोड़ या उससे ज़्यादा हो। तो इस तरीके से जो है और ये जो भी है पेड अप कैपिटल और टर्नओवर जो है वो last date of latest audit financial statement हम देखेंगे, ये हमने बात करी। और फिर जो है न्यूली इनकॉर्पोरेटेड कंपनीज के लिए जो अपन ने बात करी थी कि इनको जो क्राइटेरिया है वो 6 महीने में पूरा करना है, ये भी उन्होंने लिखा हुआ है कि न्यूली इनकॉर्पोरेटेड कंपनी है तो within 6 month from the date of incorporation उन्होंने क्राइटेरिया पूरा करना है। जब बात, बात रेसिडेंट director की, तो ये लिखा हुआ है कि एवरी कंपनी, लिखा हुआ है ऑल कंपनीज को, इधर भी लिखा हुआ है every company at least one director who stays in India, ठीक है। वो जो स्टे पीरियड है वो नॉट लेस देन मतलब 182 डेज या उससे ज़्यादा होना चाहिए ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर, मतलब करंट फाइनेंशियल ईयर की बात कर रहे हैं, ठीक है। और अगर न्यूली इनकॉर्पोरेटेड कंपनी है तो उस पर जो है लिमिट ये प्रोपोर्शनेटली एप्लीकेबल हो जाएगी। इस तरीके से हमने प्रोविजन की बात करी। What would be your answer in the in case the company is a non-listed company and the board of director decided not to have women director in the company's board? तो नॉन लिस्टेड कंपनी में कोई दिक्कत नहीं ना, ठीक है, चलेगा। पर अगर टर्नओवर लिमिट से ज़्यादा है तो फिर तो अपॉइंट करना ही पड़ेगा ना। तो लिखा हुआ है कि इनके सब अनलिस्टेड कंपनी, ठीक है, director is not mandatory, women director is not mandatorily provided company is not cover, provided company is not covered in rule 3। Provided ये तभी होगा जब कंपनी जो है वो नॉन अनलिस्टेड कंपनी वो रूल 3 में कवर्ड नहीं हो। आती बात तीसरी, what shall be your answer in the case company in question is not listed at any of the exchange, ठीक है, paid up share capital of the company 50 crore, turnover 200 crore है, तो भाई टर्नओवर 200 करोड़ है तो ये तो हो गया ना, लिमिट से ज़्यादा है क्या?
लिमिट से ज़्यादा नहीं है तो अपॉइंट करने की ज़रूरत नहीं है। Appointment of women director is not mandatorily his company does not fall under the categories of rule 3। Okay, easy question था, काटो। चलो अगला question, article of association of Rajasthan Toys Private Limited provided that maximum number of director in the company shall be 10। तो आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन ने ही बोल के रखा है मैक्सिमम नंबर ऑफ director 10 होना चाहिए। Presently company is having 8 director, ठीक है। Board of director of the said company desire to increase number of director to 16। अब जब 16 तक लाना है तो advise under the provisions of Companies Act the board of board of director can do so. तो क्या वो कर सकते हैं क्या, 16 तक ले जा सकते हैं क्या? प्राइवेट कंपनी का केस है। अब मुझे बताओ ये प्राइवेट कंपनी पे एप्लीकेबल होता है क्या? हाँ एप्लीकेबल तो होता है। जो 149(1 है वो सिर्फ गवर्नमेंट कंपनी पे एप्लीकेबल नहीं होता है, प्राइवेट कंपनी पे तो एप्लीकेबल होता है, राइट। तो सिर्फ गवर्नमेंट कंपनी और सेक्शन 8 कंपनी में थोड़ा सा है कि ये मैक्सिमम की लिमिट उस पर एप्लीकेबल नहीं होती, तो प्राइवेट कंपनी पे तो होती है। तो 8 director है, 16 तक ले जाना है, तो सबसे पहले तो आर्टिकल अमेंड करना पड़ जाएगा, ठीक है। एक स्पेशल रेजोल्यूशन उसका, 15 से ज़्यादा director हो रहे हैं तो एक स्पेशल रेजोल्यूशन उसका, फिर जनरल मीटिंग के ओ आर में director को अपॉइंट कर लो। 149(1 की बात कर ली इसमें, ठीक है, यहाँ पे उसमें मिनिमम नंबर ऑफ director भी बताया, मैक्सिमम नंबर ऑफ director भी बताया, मोर देन मैक्सिमम है तो special resolution. In the present case की बात कर दी। सबसे पहले alter the article of association under section 14 और सो एज टू इंक्रीज, क्या लिखा हुआ है, alter the article of association under section 14 so as to increase the number of director in the article from 10 to 16 and special resolution to be pass to be pass at a duly convened general meeting. एक स्पेशल रिजोल्यूशन भी पास करना पड़ेगा जनरल मीटिंग में to increase the number of director to 16, ठीक है। तो board of director can increase number of director after altering A O A and passing special resolution, ठीक है, 149(1। तो ठीक है, हम या तो ऐसा लिख देते हैं कि दो स्पेशल रिजोल्यूशन की जगह हम ऐसा लिख सकते हैं कि आर्टिकल को चेंज करना पड़ेगा। वैसे आर्टिकल को चेंज करने के लिए भी स्पेशल रिजोल्यूशन ही चाहिए। तो क्या आप क्या बोलोगे कि आर्टिकल करोगे अमेंड और साथ ही साथ स्पेशल रिजोल्यूशन पास करो to increase the number of director to 16। अगला question, examine the validity of the following appointment with reference to the provisions of Companies Act 2013। The board of director of MNP Limited appointed Miss Neha as woman director, ठीक है, in the public in the board meeting held on 10 September 2019। The said appointment was to was made to fill the vacancy. अब ये जो अपॉइंटमेंट हुआ ना वो इसलिए हुआ to fill the vacancy of the women director which has occurred as a result of resignation of Miss Sheila on 30 जून 2019। शीला ने 30 जून 2019 को जो है वैकेंसी क्रिएट रिजाइन कर लिया था, वैकेंसी हो गई। तो 30 जुलाई, 30 अगस्त, 30 सितंबर और ये 10 सितंबर को तो इसने वो कर दिया, 10 सितंबर को इसको अपॉइंट कर लिया गया, तो 3 महीने में तो हुआ है।
Will your answer differ if the board meeting of the company was held on 8 नवंबर 2019? वन सेकेंड। अब जब 8, पहले तो इसके पहले वाला क्वेश्चन अभी अपन कर लेते हैं, ठीक है। क्या बोला है कि 30 जून 2019 को अगर रेजिग्नेशन है, वैकेंसी क्रिएट हुई है, तो जो वैकेंसी क्रिएट हुई है उसको तो 3 महीने के अंदर हमें फिल करनी है, राइट। सो 30 जून के बाद क्या आता है, 30 जुलाई, 30 अगस्त और 30 सितंबर। 30 सितंबर के पहले ही 10 सितंबर को ही इसको जो है फिल कर लिया गया है, तो सही करा है, ठीक है। पहले इसका आंसर देख लेते हैं, ठीक है। हाँ, अब देखो 30 सितंबर की जगह 29 सितंबर करना था, to be filled by latest by 29 सितंबर और द डे, ठीक है, of the next board meeting whichever is later, यही है Women Director का, ठीक है। तो miss, miss Neha was appointed in the next board meeting after the vacancy arose, that is on 10 सितंबर, तो ठीक है, सही करा। अब will your answer differ if the board meeting of the जो कंपनी है हेल्ड ऑन 8 नवंबर। अब जब इमीडिएटली नेक्स्ट बोर्ड मीटिंग अगर आपकी 8 नवंबर को हो रही है तो ऐसे केस में जो है विच एवर इज लेटर, तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, 8 नवंबर तक आप अपॉइंट कर सकते हो। क्या लिखा हुआ है, appointment of miss Neha valid है, answer will remain same even if MNP Limited appoint Miss Neha in the board meeting held on 8 November, provided the said meeting is the first meeting of the board after 30 June. तो, तो ये तभी होगा प्रोवाइडेड जो ये जो मीटिंग है ये वैकेंसी के बाद की फर्स्ट मीटिंग हो। जी पर्टिकुलर टेक्स्ट को भी इधर लिख लिया गया है कि जो सेड मीटिंग है, वन सेकेंड किधर गया वो, हाँ, the said meeting is the first meeting after vacancy, ठीक है, ओके। अब examine the validity of following appointment with reference to the provisions of Companies Act. LKG Limited was incorporated on 5 मई, 5 मई को इनकॉर्पोरेट हुआ अंडर द कंपनीज एक्ट, ठीक है, तो 5 मई को इनकॉर्पोरेट हुआ है। Mister Ramanujan was appointed at first resident director of the company in the board meeting held on 30 सितंबर 2019। तो देखो क्या था इसमें कि LKG Limited was incorporated, ये तो इनकॉर्पोरेट हुआ 5 मई को, और रामानुजन को अपॉइंट किया फर्स्ट रेसिडेंट director. सी आ समझना पड़ेगा, <clears throat> 5 मई को अपॉइंट नहीं, sorry, first resident director of the company in the board meeting 30 सितंबर को अपॉइंट किया। अब देखो आप क्या बोलोगे क्या ये 5 मई को इनकॉर्पोरेट हुआ है और रेसिडेंट director तो वो होगा जिसकी करंट फाइनेंशियल ईयर में रिसाइड हो 182 डेज या उससे ज़्यादा। तो अपन क्या बोलेंगे कि यार ये जो अगर रामानुजन है, अगर वो करंट फाइनेंशियल ईयर में डिसाइड करता है 182 दिन या उससे ज़्यादा, तो उसको रेसिडेंट director अपॉइंट कर सकते हैं, ठीक है। पर अब ये कंपनी 5 मई को इनकॉर्पोरेट हुई है तो ऐसे में प्रपोर्शन एप्लीकेबल हो जाएगा, ऐसा ठीक है। अब इधर इसको रामानुजन को अपॉइंट किसने किया है, रामानुजन को appointed as first resident director in the board meeting, board meeting में इसको अपॉइंट किया है बोर्ड ऑफ director द्वारा। अब समझो इधर फर्स्ट director के भी प्रोविजन लग रहे हैं, ये फर्स्ट रेसिडेंट director लिखा हुआ है, और हमारा फर्स्ट director क्या होता है, अगर इसको हम रिकॉल करें तो ये रहे हमारे नोट्स। First director में जो टेन्योर होता है टिल एजीएम रहता है, आर्टिकल में जैसा बोला है वैसे अपॉइंट किया जाएगा, आर्टिकल नहीं है तो रेगुलेशन 60 टेबल एफ जैसा अपॉइंट होगा, जिसमें बोला गया है कि मेजोरिटी डिसाइड करेंगे कि कौन फर्स्ट, First director है। ये भी साइलेंट है, तो फिर ऐसे केस में सारे individual subscriber to the memorandum वो First director होते हैं। ये हमने बात करी है First director का प्रोविजन, ठीक है। कहीं भी ऐसा नहीं बोल के रखा है कि बोर्ड ऑफ director अपॉइंट करते हैं, कहीं भी ऐसा नहीं बोला। तो अगर आपको First director रेसिडेंट director है तो रेसिडेंट director का तो कंप्लायंस करना पड़ेगा, बट First director का भी तो करना पड़ेगा ना। तो इधर तो बोर्ड मीटिंग में अपॉइंट हो गया ये। अब चेक करते हैं, समझते हैं कि क्या बोलना चाह रहे हैं। 149(3 सबसे पहले इन्होंने रेसिडेंट director की बात कर दी, फिर आई बात 152(1 की, ओके इन्होंने First director की बात कर दी। तो क्या लिखा हुआ है कि जब no provision in the article, जब कोई प्रोविजन नहीं है आर्टिकल में, तो ऐसे केस में रेगुलेशन 60 टेबल एफ का जिक्र ही नहीं करा है इस पर्टिकुलर आंसर में। सारे सब्सक्राइबर टू द मेमोरेंडम जो इंडिविजुअल है वो deemed to be the first director हो जाएँगे, ऑल इंडिविजुअल सब्सक्राइबर, ठीक है। सारे सब्सक्राइबर टू द मेमोरेंडम जो इंडिविजुअल है, टू द मेमोरेंडम जो इंडिविजुअल है वो First director बन जाएँगे। चलो ठीक है। 152(2 क्या बोलता है कि the same as otherwise expressly provided in this act every director shall be appointed in the company in general meeting. अच्छा, जनरल मीटिंग में अपॉइंट होता है, बोर्ड मीटिंग में कैसे कर लिया? इन द प्रेजेंट केस, अब समझो, in the present case incorporate हुआ है 5 मई को। One second, what happen to this. तो देखा जाए तो इन द प्रेजेंट केस की अगर हम बात करें, one second, in the present case L K G limited को इनकॉर्पोरेट हुई है 5 मई को। One second, L K G limited incorporate हुई है 5 मई 2019। If no provision made in the article of the company for appointment of first director, subscriber अगर कोई प्रोविजन नहीं है तो सब्सक्राइबर जो है, जो इंडिविजुअल है, वो deemed to be the first director हो जाते हैं until the directors are duly appointed. The appointment of Ramanujam as the first director in the board meeting held on 30 September 2019 is not in accordance with the provision. तो इधर समझना पड़ेगा कि इधर बोर्ड मीटिंग में अपॉइंट थोड़ी ना हो सकते हैं, क्योंकि 152(2 क्या बोलता है कि director shall be appointed in, in the, by the company in general meeting every company. ये अभी हमने जनरल प्रोविजन में भी पढ़ा था। अगर हम देखें जनरल प्रोविजन में director appoint in general meeting, board meeting में कैसे हो गया?
इसलिए जो है बोर्ड मीटिंग में नहीं हो सकता। तो इसी को ही थोड़ा सा स्ट्रक्चर्ड फॉर्म में लिख लिया गया है कि every director shall be appointed by the company. Company appoint करती है पर वो जनरल मीटिंग में अपॉइंट करती है, ठीक है। तो इधर भी 152(2 में इधर भी एक हिंट की तरह से लिख देता हूँ कि 152(2 में जो है director जो है बोला जाता है कि director appoint by company general meeting. तो ये एक अच्छा क्वेश्चन था जहाँ पे हमको रेसिडेंट director के बारे में भी बातचीत करनी थी और साथ ही साथ हमको फर्स्ट director के बारे में भी बातचीत करनी थी। और फर्स्ट director के हिसाब से तो सारे इंडिविजुअल जो सब्सक्राइबर है वो हमारे फर्स्ट director होंगे, बट वो ये है कि रेसिडेंट director है तो वो कंप्लायंस तो करना पड़ेगा कि करंट फाइनेंशियल ईयर में अगर वो 182 डेज या उससे ज़्यादा रहे तो वो रेसिडेंट director है। तो ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन था। अच्छा ट्रिक क्वेश्चन था क्योंकि रेसिडेंट director करने के बाद हम जो है सब चीज़ को रेसिडेंट के तरह से, तरीके से देख रहे थे और इन्होंने इधर फर्स्ट रेसिडेंट director को बोलकर इधर थोड़ा सा कन्फ्यूजन क्रिएट हुआ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, नेक्स्ट क्वेश्चन तो वैसे भी जो है काट के रखा हुआ है, बट फिर भी हम इसको करेंगे क्योंकि हमने अभी तक वो क्वेश्चन को करे नहीं है। तो ये करके फिर हम जो है बता देंगे कि आपको पढ़, पढ़ के ही समझ में आ जाएगा कि ये क्वेश्चन इतना रेलेवेंट नहीं है। स्काई लिमिटेड लिस्टेड कंपनी है, has been incorporated under the companies act. Intermittent vacancy of women director 15 जून को, ठीक है, हुई थी और कंपनी को वैकेंसी फिल करनी है। बोर्ड मीटिंग होल्ड हुई है 14 अगस्त को। तो 15 जून का 15 जुलाई, 15 अगस्त, 15 सितंबर, 14 सितंबर और 14 अगस्त को मीटिंग हेल्ड हुई है। तो 14 सितंबर तक आपकी डेट है, आप तब तक वैकेंसी को फिल कर सकते हो, ठीक है। It shall be filled up by 14 September. तो वही है कि 15 जून है तो आपको 14 सितंबर करना पड़ेगा, ये जो हम बात कर चुके हैं, ठीक है, कुछ खास नहीं था। चलो क्वेश्चन आती है, क्वेश्चन करते हैं हम जो है के एम आर लिमिटेड का, कि के एम आर लिमिटेड एक लिस्टेड पब्लिक कंपनी है जिसके 15 director है। On its board article of association of the company provided maximum number of director to be 15, ठीक है। Due to diversification and expansion of, of activities the board of director of the said company desire to increase the number of director to 18। Article amend करना पड़ेगा, साथ ही साथ जनरल मीटिंग में, अ, आर्टिकल अमेंड करना पड़ेगा, साथ ही साथ स्पेशल रिजोल्यूशन पास करना पड़ेगा to increase the number of director to 18। तो क्या बोर्ड ऑफ director कर सकता है? तो बोर्ड ऑफ director को पहले स्पेशल रिजोल्यूशन ये सब पास करवाना पड़ेगा। तो board of director can do so. अगर हम बात करें तो board of director can increase number of director, हाँ, तो board of director can increase number of director after altering article of association under section 14 and by passing special resolution. फिर जो है बोर्ड ऑफ director अपॉइंट करेंगे, देन जनरल मीटिंग में भी इसका अपॉइंटमेंट होगा।
अब ऐसे लिखा हुआ है can board of director can do so, expansion कर सकते हैं नंबर ऑफ director टू 18। तो सी ऐसा बोलना चाह रहे हैं कि क्या बोर्ड ऑफ director 18 director तक अपॉइंट कर सकते हैं क्या? तो हाँ, आपने आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन क्या बोल के रखा है, यही बोल के रखा है ना कि board of director can increase the number of director after altering A O A under section 14 and passing special resolution, ठीक है, तो हो चुका है। देन उसके बाद जो है इस, इसमें ओ आर पास करो और director को जो है जनरल मीटिंग में अपॉइंट करो। तो बोर्ड ऑफ director पहले अपॉइंट करेंगे, देन उसके बाद जनरल मीटिंग में अप्रूवल होगा। बोर्ड मीटिंग में तो बिल्कुल अपॉइंट नहीं होंगे। हाँ, तो क्वेश्चन में क्या पूछ रहे हैं कि whether the board of director can do so. तो सी बोर्ड ऑफ director तो वैसे भी चार तरीके के director अपॉइंट करते हैं, 161 का 1 2 3 4 जो हमारा होते हैं एडिशनल, अल्टरनेट, नॉमिनी और कैजुअल। इधर ऐसी तो कोई बात करके नहीं रखी है, ठीक है। क्वेश्चन में क्या बोल के रखा है, क्वेश्चन में ये बोल के रखा है कि भैया 15 director है, 15 director उनको ले गए हैं और कंपनी की इच्छा है कि 15 director को 18 director की तरफ, ठीक है, इंक्रीज कर दे। तो ऐसे केस में आपको दो चीज़ करनी पड़ेगी, एक तो आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन को अंडर सेक्शन 14 अमेंड करना पड़ेगा स्पेशल रिजोल्यूशन से, साथ ही साथ आपको एक स्पेशल रिजोल्यूशन पास करना पड़ेगा क्योंकि आपके director की लिमिट 15 director से हो रही है 18 director. तो ऐसे केस में क्या होगा कि सबसे पहले स्पेशल रिजोल्यूशन पास कराओ, दो स्पेशल रिजोल्यूशन पास होंगे एंड देन फिर आप अपॉइंट कर सकते हो, ठीक है। फिर दूसरा क्वेश्चन ये है कि will your answer differ if the said company would have been a government company. See question में क्या बोला है कि क्या आपका आंसर डिफर हो जाएगा अगर यही कंपनी गवर्नमेंट कंपनी हो। तो आपको समझना पड़ेगा कि हमने प्रोविजन में पढ़ा था कि ये जो, देखो मैं आपको नोट्स में बता देता हूँ कि नोट्स में क्या लिखा हुआ है पर्टिकुलर, हमने पढ़ा था कि जो ये पर्टिकुलर प्रोविजन है कि मैक्सिमम नंबर ऑफ director, और जब मैक्सिमम नंबर ऑफ director से इंक्रीज होता है तो हमको स्पेशल रिजोल्यूशन लगता है। ये सब चीज़ें गवर्नमेंट कंपनी पे एप्लीकेबल नहीं होती। तो आपका आंसर क्या डिफर होगा जब ये कंपनी गवर्नमेंट कंपनी है? तो हाँ डिफर तो होगा, क्योंकि ऐसे केस में आपको सिर्फ एक ही स्पेशल रिजोल्यूशन पास करवाना है आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन अमेंड करने का, बस सिर्फ एक ही रिजोल्यूशन पास करवाना है स्पेशल रिजोल्यूशन, क्योंकि दूसरा अपना स्पेशल रिजोल्यूशन तो उसके लिए है कि जब हमारा maximum number of director increase होता है तो हमको स्पेशल रिजोल्यूशन पास करवाना पड़ता है। और एक स्पेशल रिजोल्यूशन होता है आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन का। तो सिंस आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन का हमने स्पेशल रिजोल्यूशन तो पास करवाया, पर दूसरा स्पेशल रिजोल्यूशन हमको पास करवाने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये गवर्नमेंट कंपनी पे एप्लीकेबल नहीं होता है। तो इसका अपन आंसर एक बार देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है। In case of government company the limit of maximum number not applicable. तो जो मैक्सिमम director की जो लिमिट है वो तो एप्लीकेबल ही नहीं होती है, तो बोर्ड ऑफ director इंक्रीज कर सकता है number, board of director number increase कर सकता है। तो ऐसे केस में सिर्फ एक ही स्पेशल रिजोल्यूशन लगेगा। तो इस तरीके से जो है हमारे first director, resident director, women director, साथ ही साथ नंबर ऑफ director के क्वेश्चन ओवर होते हैं। अब हम जो है क्वेश्चन आगे के जो करेंगे वो रेजिग्नेशन ऑफ director की करेंगे।
तो सी ये सारे क्वेश्चंस को कवर करने में जो है हमने सारी चीज़ों को नोट्स में इनकॉर्पोरेट कर लिया गया है, तो इस तरीके से हमने सब कुछ इधर कवर कर लिया गया है, ठीक है। अब जो बात आती है, ये हमने ओवर किया है, हमने इसको कट कर दिया है क्योंकि इतना कोई रेलेवेंट क्वेश्चंस ये सब नहीं थे, ठीक है। और जो भी रेलेवेंट क्वेश्चन थे, हम रेलेवेंट क्वेश्चन को हमने मार्क कर लिया है, हम वो क्वेश्चंस देख लेंगे। ये जो दो, ये जो दो हमारे, अ, क्वेश्चंस निकले हैं, ये क्वेश्चंस के हम सेपरेट पीडीएफ बना देंगे और यही जो है पीडीएफ हम आगे भी इसको ही स्टडी करेंगे, क्योंकि यही क्वेश्चन है, बाकी ये इंपॉर्टेंट है, बाकी तो हमने सारे नोट्स में इनकॉर्पोरेट कर लिया है। इनफैक्ट हमने ये भी इनकॉर्पोरेट कर लिया है, बट क्या है कि क्वेश्चंस तो करने रहेंगे ना, एक दो क्वेश्चंस तो हम देख लेंगे उसको। तो जो हमारे अगले सेट ऑफ क्वेश्चंस आते हैं वो सेट ऑफ क्वेश्चन है appointment of director under section 152, ठीक है। तो हमने 152 सेक्शंस तो पढ़ा ही था नोट्स से, जिससे हमने ये पढ़ा था कि देखो टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर्स होते हैं, टोटल नंबर ऑफ director में से जो 2/3 होते हैं वो rotational होते हैं, एंड, uh, फिर जो rotational होते हैं उसमें से जो नियरेस्ट टू 1/3 वो Retiring director होते हैं। टोटल नंबर ऑफ director में इंडिपेंडेंट director नहीं आता, इनफैक्ट जो नॉमिनी director है जो स्पेशल एक्ट से अपॉइंट हुआ है तो वो डायरेक्टर्स नहीं आते। पर नोट करना कि अगर नॉमिनी director अपॉइंट हुए हैं अंडर कंपनीज एक्ट तो वो नॉमिनी director आते हैं, ठीक है। और ये जो rotational director होते हैं ये वो director होते हैं जो रोटेशन करते हैं जनरल मीटिंग में, मीन्स कि जो director board of directors appoint करते हैं बोर्ड मीटिंग में, जो एडिशनल अल्टरनेट नॉमिनी कैजुअल, ये सारे rotational director नहीं होते, ठीक है। और in fact small share holder director भी जो है वो rotational director नहीं होते। सो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठीक है, इसी को ही देखते हुए हमारा जो क्वेश्चन है हम उसको एक बार क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा कि the article of association of Messrs X Y limited provide for 5 director and all the 5 director are in position. तो आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन के अंदर फाइव, 5 director है, सारे 5 director अपॉइंटेड है, आर इन पोजीशन है। How many director are liable to retire at the ensuing AGM, अगली एजीएम में कितने director रिटायर होंगे। तो सबसे पहले हमको बोल के रखा है कि आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में 5 director है, उस 5 का हम 2/3 निकालेंगे जो हमारा आएगा 3.33। ये जो 3.33 director है तो एटलीस्ट 3.33 director हमारे होने चाहिए, मतलब हमारे कम से कम 4 director तो rotational director है, और 4 rotational director है उसमें से जो हमारा 1/3 है वो 1/3 Retiring director होने चाहिए, मतलब नियरेस्ट टू 1/3। 4 का 1/3 हम निकालेंगे तो 1.33 आएगा। पर नोट करना है कि 1.33 को हमको 2 नहीं करना है, क्योंकि क्वेश्चन में, क्योंकि हमने जब प्रोविजन पढ़ा था हमने देखा था कि नियरेस्ट टू 1/3 हमको लेना है, तो 1.33 का जो नियरेस्ट है वो 1 है, इससे जो 1 director हमारा Retiring director होगा, ठीक है। हम इसके आंसर्स को एक बार देख लेते हैं। देखो अगर क्वेश्चन के आंसर की फ्रेमिंग करी जाए तो देखो ऐसा बोल के रखा है, सबसे पहले तो उन्होंने टोटल नंबर ऑफ director को बता के रखा है, ठीक है, टोटल नंबर ऑफ director को बता के रखा है। साथ ही साथ जो है फर्स्ट एजीएम में सी तो ये बोल के रखा है कि under section 152 sub section 6 Companies Act provided that unless article provide for retirement of all director, अब जब तक आर्टिकल नहीं बोले, unless article provide the retirement of all director at every AGM, not less than two third of total number of director of public limited of public company shall be persons whose period of office is liable to determine by retirement of directors by rotation. So इसकी ड्राफ्टिंग हम हमारे लैंग्वेज में भी कर सकते हैं कि जो हमारे टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर्स है वो total number of director articles of association में देखे रखे हैं, तो टोटल नंबर ऑफ director में कौन से director नहीं आते, ये सब बताते हुए two third of total number of director rotational director होते हैं, जिनके जो है लिमिट जब हम बोल सकते हैं कि जिनका रोटेशन जो है वो एजीएम में होता है। फिर उन्हीं सारे director में से जो है one third director retiring director होते हैं, और जो Retiring director का जो रिटायरमेंट जो भी होता है वो एल एम एल मेथड से होता है। तो ऐसे ही जो हमारा जो आया था नियरेस्ट टू वन थर्ड जो हमारा वन Retiring director आया था, तो इसमें ये भी लिखना है हमको साथ ही में कि जो director who has been longest in the office shall retire. तो हमें क्वेश्चन में हमेशा पुट करना पड़ेगा कि जो लॉन्गेस्ट इन द ऑफिस है शैल रिटायर, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो है ये भी हम काट देते हैं, इतना कुछ नहीं था इसमें देखने लायक। अब आता है हमारा अगला क्वेश्चन कि ABC company limited in its first general meeting उसने अपॉइंट करे छः director जिसका period of office is liable to be determined by rotation. तो अपॉइंट करे हैं छः director whose period of office is liable to be determined by rotation. Okay, तो ये तो rotational director ही है छः। Briefly explain the procedure and rules regarding the retirement of this director. अब इनकी रिटायरमेंट की बात करें तो वन थर्ड रिटायर होंगे, तो Retiring director क्या टू होंगे क्या? एक बार ये देख लेते हैं। ओके, ये टू होंगे। क्वेश्चंस को ध्यान से देखो कि क्या बोल के रखा है कि छह director whose period of office is liable to be determined by rotation, ये rotational director है। सी rotational director में ऐसे ही लिखा हुआ रहता है कि वो director जिनका period of office is liable to be determined by rotation. तो हम इसका एक्सट्रैक्ट को कॉपी कर लेते हैं कि rotational director को अगर लीगल लैंग्वेज में बोला जाए या हम लॉफुल बोला जाए तो उसको ऐसा लिखा जाएगा। अगर ड्राफ्टिंग की बात करें तो ड्राफ्टिंग में तो वही है कि <clears throat> 152.6 बोल के रखा है कि unless the article provide for retirement of all director, article चाहे तो सारे director को रिटायर कर सकती है एट एवरी एजी। तो ये तो आर्टिकल बोल ही सकती है, आर्टिकल के पास तो है ही पावर। इसको भी लिख लेते हैं कि आर्टिकल के पास पावर है। लिख लिया गया है कि unless article provide retirement of all director at every AGM, हम तो अभी टोटल नंबर ऑफ director का टू थर्ड जो है, टोटल नंबर ऑफ director का जो टू थर्ड है वो rotational director होंगे, ठीक है। और, uh, director to retire by rotation at every AGM shall be those, जो वो टू थर्ड में से जो वन थर्ड है वो वन थर्ड Retiring director होंगे, ठीक है। ये तो हमने देख लिया। फिर साथ ही साथ हमको ये भी देखना है कि director जो रिटायर बाय रोटेशन है shall be By L M L method. तो लॉन्गेस्ट इन ऑफिस और एम से है हमारा म्यूचुअल कंसेंट या ड्रॉ ऑफ लॉट्स, ठीक है। In the present case company limited in its first, ठीक है, ABC company limited in its first general meeting जिसने अपॉइंट करे छः director, उस period of office is liable to be determined by rotation. सारे डायरेक्ट, director जो है are being appointed as rotational director, तो जो रिटायर होंगे वो दो director होंगे। टू director जो है अब वो कैसे रिटायर होंगे, लॉन्गेस्ट इन द ऑफिस, ठीक है। अब, अब क्या बोल के रखा है कि will it make difference if ABC company is does not carry on business for profit. तो ये बोल रहे हैं कि अगर प्रॉफिट का बिजनेस नहीं कैरी कर रही है, मतलब कि सेक्शन 8 वाली कंपनी के लिए भी क्या यही चीज़ होगी। तो क्या बोला है, no special provision exist for a company that does not carry on business for profit. तो सेक्शन 8 के लिए कोई स्पेशल प्रोविजन नहीं है, hence answer will remain same if ABC company does not carry business for profit. तो सेक्शन 8 कंपनी के लिए भी आंसर सेम रहेगा। इसके एक्सट्रैक्ट को भी लिख लेते हैं। तो ये भी क्वेश्चन कोई इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं था, तो इस क्वेश्चन को भी हम कट कर देते हैं। अगला question, the promoter of public company propose to have a strength of board of director as 11. They also propose to make the managing director and whole time director as director not liable to retire by rotation. तो क्या बोला है, <clears throat> promoter of public company propose to have strength of board of director as, as 11. They also propose to make the managing director and whole time director as directors not liable to retire by rotation. ये जो director है वो not liable to retire by rotation. तो they seek your advice on the following matter. Maximum number of person <clears throat> who can be appointed as director not liable to retire by rotation. वो सबसे पहले आपसे ये पूछ रहे हैं कि मैक्सिमम नंबर ऑफ पर्सन बताओ who can be appoint as director not liable to retire by rotation. अब सी क्या बोल के रखा है कि बोर्ड ऑफ director में 11 director है, ठीक है। They also propose to make the MD और whole time director as directors not liable to retire by rotation. उन्होंने क्या बोल दिया कि एमडी और होल टाइम director तो जो है वो Non rotational director, ऐसा बोल दिया इन्होंने। तो पहला क्वेश्चन तो अपना यही आता है कि क्या एमडी और होल टाइम director को Non rotational director बना सकते हैं? तो हाँ, आपकी इच्छा हो तो एमडी और, अ, होल टाइम director को आप Non rotational director बना सकते हो। अब मैक्सिमम पूछ क्या रहा है, maximum number of person who can be appointed as director not liable to retire by rotation. तो मैक्सिमम नंबर ऑफ director हम बता देते हैं, ठीक है। 11 का 2/3 जो हमारा निकलेगा, 11 का 2/3 जो है हमारा निकलेगा वो 7.33 निकलेगा, मतलब 8 जो डायरेक्टर्स है वो rotational directors होने चाहिए। 11 में से 8 माइनस करो तो जो 3 director है वो Non rotational director है। एमडी और होल टाइम director तो वैसे ही Non rotational है, तो एक और को Non rotational बना सकते हैं।
और how many the remaining director will have to retire, how many of the remaining director have to retire by rotation every year. तो 8 का 1/3 निकालो 2.6, जो कि हमारा 3 director, तो 3 director जो है liable to retire at AGM. और जो रिटायरमेंट होगा वो लॉन्गेस्ट इन दी ऑफिस, ठीक है, तो director who have long, who is longest in the office will retire, ठीक है, तो वैसे ही होगा, या तो अदरवाइज म्यूचुअल कंसेंट और ड्रॉ ऑफ लॉट्स। तो ये जो है इसका ही आंसर्स में देखें तो 152.6 में बोल के रख दिया कि टोटल नंबर ऑफ director का 2/3 रोटेशन होता है, फिर बोल दिया 1/3 Retiring होता है। इन द प्रेजेंट केस की बात कर ली, फिर नंबर ऑफ director जो रिटायर होंगे वो 3 होंगे, ये जो अभी हमने बात कर ली। कंक्लूजन क्या है कि मैक्सिमम 3 Non rotational है, साथ ही साथ एमडी और whole time director can be appointed as Non rotational director, इसको भी लिख लेते हैं। ये क्वेश्चन भी इतना कुछ खास नहीं है तो इस क्वेश्चन को भी जो है हम कट कर देते हैं। बाकी जो एक्सट्रैक्ट है कि एमडी और होल टाइम director, ये लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर 31 में स्टेट करा है कि एमडी और whole time director can be appointed as Non rotational director, उनको Non rotational director बोल सकते हैं। इसके आगे भी अच्छे खासे, अ, क्वेश्चन है, ठीक है, हम उन जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन को हम नेक्स्ट सेट ऑफ वीडियो में हम उसको कवर करेंगे, ठीक है। टिल देन गुड बाय, अपना ध्यान रखना। और ये जो है प्रोविजंस, ये जो हमारे क्वेश्चन है, इसको आप इंटू टू की स्पीड पे भी देख लोगे तो आप फटाफट देख सकते हो, ठीक है। तो हम जो है मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में।